हे हाय सत श्री अकाल, केम छो, वेलकम टू कंप्यूटर स्क्रीन। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास 9th के साइंस का चैप्टर नंबर 8 motion. Motion यानी कि गति या चाल कह सकते हैं हम। अब वो महानुभाव जो कहेंगे कि भैया Line-by-Line पढ़ाओ, उन्हें मैं बता दूं कि एनसीईआरटी के एक एक लाइन, एक एक वर्ड को हमने इस प्रेजेंटेशन में थोड़ी इंटरेस्टिंग तरीके से दिखाया है। तो आपको इस वीडियो को देखने के बाद एनसीईआरटी का कोई भी पॉइंट नहीं छूटेगा। वीडियो को लास्ट तक देखना, बहुत मजा आएगा। पहले motion का मतलब समझते हैं कि भैया ये जो motion टॉपिक, जो चैप्टर का नाम है, इसका मतलब क्या होता है। आपने वो गाना तो सुना ही होगा ना, गोरिया चाल तो हर मतवाली, कजरा गजरा कान के बाली। बस वही चाल के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। अच्छा, जानते हैं ये motion कहते किसे हैं, डेफिनेशन क्या है। Motion is the phenomena in which an object changes its position over time. Motion क्या है? Motion एक ऐसा प्रोसेस है, motion एक ऐसा प्रक्रिया है जिस प्रोसेस के थ्रू कोई ऑब्जेक्ट या कोई व्यक्ति समय के साथ अपनी जगह को बदलता है। मतलब, मतलब समझे कि नहीं समझे? चलो एक एग्जांपल लेते हैं। फॉर एग्जांपल कोई यहां पर इंसान खड़ा है, अगर ये इंसान, समय यहां पर चल रहा है, अगर ये इंसान समय के साथ अपनी जगह को बदलता है, इस जगह से कहीं और चला जाता है, तब तो हम कहते हैं कि ये इंसान motion में है यानी चल रहा है। लेकिन वहीं पर समय चल रहा है, लेकिन समय के साथ ये इंसान अपनी जगह को चेंज नहीं कर रहा, हम कहेंगे कि ये ऑब्जेक्ट या ये व्यक्ति रुका हुआ है यानी रेस्ट में है। तो motion का मतलब समझ गए। अगर कोई व्यक्ति या वस्तु समय के साथ अपनी जगह को, अपनी पोजीशन को बदलता है, तब तो हम कहेंगे कि वो व्यक्ति या वस्तु motion में है यानी चल रहा है। लेकिन वहीं पर अगर वो व्यक्ति और वस्तु समय के साथ अपने पोजीशन को चेंज नहीं करता, मतलब वो व्यक्ति और वस्तु रेस्ट पे है, रुका हुआ है। I think you got it. Okay, अब आते हैं एक्टिविटी नंबर 8.1 पर। ये एक्टिविटी आपके इस चैप्टर की सबसे आसान एक्टिविटी है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है। आपको करना क्या है इसमें, आपको ये पता लगाना है कि आपके क्लासरूम की जो दीवार है वो चल रही है या वो रुकी हुई है। अब तुम बोलोगे क्या भैया मजाक करते हो, दीवार भी कभी चलती है क्या? अरे बिल्कुल नहीं चलती मेरे भाई, लेकिन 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 आपको इस बात का पता motion के डेफिनेशन से लगानी है। Motion का डेफिनेशन क्या है भैया? Motion कहता है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट समय के साथ अपनी जगह को बदल रहा है तब तो वो ऑब्जेक्ट motion में है यानी चल रहा है।
लेकिन वहीं पर कोई ऐसा ऑब्जेक्ट है जो समय के साथ रुका हुआ है, मतलब समय तो चल रहा है लेकिन वो अपना जगह नहीं बदल रहा, वो वहीं का वहीं पर रुका हुआ है। तो भैया ऐसे ऑब्जेक्ट को हम कहेंगे कि ये ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है। ठीक है, अब आपको ये पता लगाना है कि आपकी दीवार रेस्ट पर है कि motion पर है। ये पता लगाने के लिए आपको ये जानना पड़ेगा कि रेफरेंस पॉइंट किसे कहते हैं। किसे कहते हैं रेफरेंस पॉइंट? एक एग्जांपल से समझते हैं। फॉर एग्जांपल, ये तुम्हारा घर है, ये तुम्हारा सुंदर सा घर है, और मान लेते हैं ये तुम्हारी सुंदर गर्लफ्रेंड का घर है। मान लो ये तुम्हारी गर्लफ्रेंड का घर है और ये तुम्हारा यानी चंदू का है। ठीक है, अब मान लो तुम्हारे मास्टर जी को तुम्हारे घर पर आना है, तुम्हारे मास्टर जी को तुम्हारे घर का एड्रेस नहीं पता, तो तुम्हारे मास्टर जी कैसे आएंगे? वो किसी से पूछेंगे कि भाई चंदू घर कहाँ है। अब इस बंदे ने बताया कि मास्टर जी आप पहले सीधा चंदू के गर्लफ्रेंड के घर पर चले जाइए, फिर वहां से जब आप लेफ्ट लेंगे तब जाकर दो किलोमीटर बाद चंदू का घर आएगा। इस एग्जाम्पल में आपके घर का पता आपके गर्लफ्रेंड के घर से लग रहा है, मतलब आपके गर्लफ्रेंड के घर से जब हम लेफ्ट लेंगे तब आपका घर पड़ेगा। इसी को तो रेफरेंस पॉइंट कहते हैं। रेफरेंस पॉइंट कोई ऐसा पॉइंट होता है जिस पॉइंट से हम किसी दूसरी चीज के लोकेशन का पता लगाते हैं। समझ में आया? अच्छा, अब हम जानेंगे कि ये दीवार रेस्ट पर है या चल रही है। इस बात का पता हमें कैसे लगेगा? याद रखना भाई, कोई चीज अगर चल रही होती है तो वो समय के साथ अपनी जगह, अपनी डिस्टेंस को भी बढ़ाता है, अपनी जगह को भी बदलता है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल तुम किसी क्लास में बैठे हुए हो और तुम्हारे सामने ये क्लास की दीवार है। ठीक है, तुम खिड़की के बाहर देखते हो तो बाहर तुम्हारे कोई पेड़ दिखता है, कोई ट्री दिखता है। ठीक है, मान लो तुम्हारे क्लास की दीवार और इस पेड़ के बीच में दस मीटर की दूरी है। कितनी मीटर की दूरी है? दस मीटर की दूरी है। तो क्या दिन रात जैसे जैसे समय बीतता है तो क्या ये दूरी बढ़ती जाती है क्या? दस मीटर से पेड़ खिसक के बीस मीटर पे हो जाएगा क्या? अरे नहीं ना, समय तो चलता रहेगा लेकिन समय के साथ इस दीवार और इस पेड़ की दूरी नहीं बढ़ेगी। मतलब आपका दीवार क्या है? रेस्ट पर है। यही तो कहता है ना motion. motion कहता है अगर समय के साथ कोई ऑब्जेक्ट अपने प्लेस को चेंज नहीं कर रहा मतलब वो रेस्ट पर है। तो आपकी दीवार क्या है? रेस्ट पर है। लेकिन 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 ये डिपेंड करता है रेफरेंस पॉइंट पर। हमने पेड़ को रेफरेंस पॉइंट लिया तो ये दीवार रुकी हुई है। वहीं पर मान लो हमने सन को रेफरेंस पॉइंट ले लिया। सन कभी ईस्ट डायरेक्शन में होता है, कभी बीच में होता है, कभी वेस्ट डायरेक्शन में होता है। तो भाई मान लो कि तुम्हारी दीवार और सन के बीच में एक हजार किलोमीटर की दूरी है, ठीक है, लेकिन अगर यही सन बीच में आ जाएगा तो, तो हो सकता है पंद्रह सौ किलोमीटर की दूरी हो जाए। अब मान लो यही सन वेस्ट डायरेक्शन में आ जाए तो, हो सकता है 2000 किलोमीटर की दूरी हो जाए। ठीक है, तो यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर समय के साथ दूरी बढ़ रही है, मतलब आपका दीवार चल रहा है, बिल्कुल चल रहा है, लेकिन ये motion में है, ये दीवार motion में है। इस बात का पता हम तभी लगा सकते हैं जब हम धरती के बाहर किसी और प्लेनेट से देखते हैं तब। ठीक है, समझ में आया? मतलब क्या है? मतलब ये है अगर कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है, motion पर है, इस बात का पता हमें कैसे लगता है? हमारे नजरिए से लगता है कि हम देख कहां रहे हैं, हम कौन से रेफरेंस पॉइंट से देख रहे हैं। हम इस पेड़ से देख रहे हैं तो दीवार रुकी हुई है, हम किसी और प्लेनेट से जाकर देख रहे हैं तो ये दीवार और सन के बीच में दूरी बढ़ रही है, मतलब ये दीवार आपकी मूव कर रही है। है कि नहीं विचित्र बात? आज पता चला आपकी दीवार भी मूव करती है। हम धरती पर हैं लेकिन हमें पता तो नहीं चलता ना धरती गोल गोल घूम रही है, लेकिन एक्चुअल में धरती मूव कर रही है, जिससे आपका दीवार भी मूव करता है। इसको जानने के लिए हम एक्टिविटी नंबर 8.2 करेंगे। एक्टिविटी 8.1 और 2 दोनों एक्टिविटीज से हमें एक ही बात का पता चलता है कि भाई कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है या motion पर है, इस बात का पता हमें उसके रेफरेंस पॉइंट से लगता है। मतलब कौन सी जगह से देखा जा रहा है, इस बात से पता लगता है कि कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है या motion पर है। इस एक्टिविटी में आपको करना क्या है, क्या आपने कभी ये एक्सपीरियंस किया है कि आप अगर ट्रेन में बैठे होगे तो आपने कभी ना कभी ये एक्सपीरियंस जरूर किया होगा। कैसा एक्सपीरियंस? आप किसी ट्रेन में बैठे हुए हो, वो ट्रेन रुकी हुई है, लेकिन फिर भी आपको कभी-कभी लगता है कि ट्रेन चल रही है। किया है एक्सपीरियंस? कब होता है ऐसा? ऐसा तब होता है, फॉर एग्जाम्पल ये प्लेटफॉर्म है, फॉर एग्जाम्पल ये प्लेटफॉर्म है और आपकी ट्रेन इसी प्लेटफॉर्म के किनारे पर खड़ी है, ठीक है। मान लो तुम्हारी ट्रेन के बगल में कोई दूसरी ट्रेन जा रही है जो कि चल रही है, जो कि चल रही है। आप यहां पर कहीं बैठे हुए हो, आप जब इस चलती हुई ट्रेन को देखोगे ना तो आपको लगेगा यार मेरी भी ट्रेन चल रही है क्या? यस, ये हम ट्रेन को रेफरेंस पॉइंट लेकर जब देखते हैं तो हमें लगता है हमारी ट्रेन भी चल रही है। लेकिन वहीं पर जब आप प्लेटफॉर्म को रेफरेंस पॉइंट लेते हो, प्लेटफॉर्म तो रुका हुआ है, प्लेटफॉर्म तो कहीं जाता नहीं है, ठीक है। जब आप प्लेटफॉर्म को रेफरेंस पॉइंट लेते हो तो आपको लगता है नहीं यार मेरी ट्रेन तो रुकी हुई है। ये सबके साथ कभी ना कभी जरूर हुआ होगा। मान लो कोई प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म के बगल में आपका ट्रेन खड़ी है, ट्रेन के बगल में कोई दूसरी ट्रेन जा रही है, जब आप उस ट्रेन को देखते हो तो आपको लगता है यार मेरी ट्रेन भी चल रही है क्या? ऐसा होता है सबके साथ। क्यों होता है? क्योंकि हम चलती हुई ट्रेन को अपना रेफरेंस पॉइंट मान लिए हैं। अगर हम प्लेटफॉर्म को रेफरेंस पॉइंट मानेंगे तो हमारा ट्रेन रेस्ट पर है, हम इस ट्रेन को अपना रेफरेंस पॉइंट मानेंगे तो हमारा ट्रेन मूव कर रहा है। इज इट ओके? समझ में आया? ठीक है, तो सारा खेल रेफरेंस पॉइंट का है। ये कोई भी ऑब्जेक्ट चल रहा है या रुका हुआ है, ये किस बात पर डिपेंड करता है?
रेफरेंस पॉइंट पर डिपेंड करता है। Got it? Okay, let's move forward. Topic number 8.1, describing motion. हम किसी भी चीज के मूवमेंट का पता, कोई भी ऑब्जेक्ट चल रहा है या रुका हुआ है, इस चीज का पता हम कैसे लगा सकते हैं? मैंने अभी आपको बताया, इस चीज का पता हम रेफरेंस पॉइंट से लगाते हैं। तो अब हम डिटेल में समझेंगे कि ये रेफरेंस पॉइंट है क्या। We describe the location of an object by specifying a reference point. यहां पर साफ-साफ लिखा है, अगर हमें किसी चीज के लोकेशन का पता लगाना हुआ, अगर हमें यह पता लगाना हुआ कि कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है या कोई ऑब्जेक्ट रुका हुआ है, ये सारी चीजें हमें रेफरेंस पॉइंट से पता लगती हैं। अब रेफरेंस पॉइंट क्या है, एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, तुम्हारा जो स्कूल है वो तुम्हारे रेलवे स्टेशन से, तुम्हारे शहर में जो रेलवे स्टेशन है उस रेलवे स्टेशन से मान लो तुम्हारा स्कूल 10 किलोमीटर नॉर्थ डायरेक्शन में पड़ता है, 10 किलोमीटर नॉर्थ डायरेक्शन में पड़ता है। मतलब अगर कोई व्यक्ति रेलवे स्टेशन से 10 किलोमीटर नॉर्थ की दिशा में जाए तो उसे तुम्हारा स्कूल मिल जाएगा। यहां पर स्कूल का एड्रेस, स्कूल का लोकेशन हमें इस रेलवे स्टेशन से चल रहा है, हमें इस रेलवे स्टेशन से पता चल रहा है कि स्कूल कहां है। इसलिए ये रेलवे स्टेशन हमारे स्कूल के लिए क्या काम करेगी, रेफरेंस पॉइंट का काम करेगी। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? ऐसे ही अगर मान लो तुम्हें हॉस्पिटल जाना है और जो हॉस्पिटल है वो तुम्हारे स्कूल से 5 किलोमीटर वेस्ट डायरेक्शन में है। किस डायरेक्शन में है? मान लो तुम्हारे शहर में जो हॉस्पिटल है वो तुम्हारे स्कूल से 5 किलोमीटर की वेस्ट डायरेक्शन में है। अब तुम हॉस्पिटल तक कैसे पहुंचोगे? जब तुम स्कूल से 5 किलोमीटर वेस्ट डायरेक्शन में जाओगे तो तुम हॉस्पिटल पहुंच जाओगे। तो हॉस्पिटल के एड्रेस का पता हमें इस स्कूल से चल रहा है, ठीक है, इसलिए ये स्कूल हॉस्पिटल का रेफरेंस पॉइंट का काम करेगा। तो रेफरेंस पॉइंट मतलब समझ रहे हो क्या होता है? देखो यहां पर देखो लिखा गया है कि to describe the position of an object we need to specify a reference point called the origin. मतलब क्या है? मतलब ये है अगर हमें किसी चीज के लोकेशन का पता लगाना है कि कोई चीज कहां पड़ता है या कोई चीज मूव कर रहा है या कोई चीज रुका हुआ है, ये सारी चीजों का पता हमें रेफरेंस पॉइंट से लगता है। रेफरेंस पॉइंट को हम ओरिजिन भी कहते हैं। ओरिजिन का मतलब क्या होता है? कोई चीज जहां से निकलती है, ठीक है। जैसे इस वाले ऊपर वाले एग्जांपल में देखो, यहां हम रेलवे स्टेशन से निकल रहे हैं स्कूल के लिए, तो ये रेलवे स्टेशन हमारा ओरिजिन कहलाएगा, ठीक है। हम स्कूल से निकल रहे हैं हॉस्पिटल के लिए, तो ये हॉस्पिटल हमारा क्या कहलाएगा, सॉरी ये स्कूल हमारा क्या कहलाएगा, ओरिजिन कहलाएगा। ठीक है, तो ओरिजिन मतलब समझ गए, बिल्कुल समझ गए होंगे, जहां से हमें यह पता चले कि कोई दूसरा ऑब्जेक्ट कहां पर लोकेट है, कहां पर पड़ता है, उसी को हम रेफरेंस पॉइंट या ओरिजिन कहते हैं। अब आपने ओरिजिन समझ लिया, आगे बढ़ते हैं। डिस्क्राइबिंग motion के अंदर हमारा सबसे पहला सब टॉपिक आता है motion along a straight line. अगर कोई ऑब्जेक्ट सीधे चलता है, अगर कोई ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में चलता है, तो इससे हमें क्या-क्या पता चलता है वो हम इस टॉपिक में जानेंगे। देखो, हम इस टॉपिक में डिस्प्लेसमेंट, डिस्टेंस, स्पीड, वेलोसिटी, ये सभी हम इसी टॉपिक में पढ़ेंगे। ठीक है, और एक चीज मैं और आपको बता दूं कि the simplest type of motion is the motion along a straight line. अगर कोई भी ऑब्जेक्ट सीधे चलती है तो समझ लो कि वो सबसे आसान तरीके का motion है। सिंपल सी बात है भाई, सीधे चलना बहुत आसान होता है। ठीक है, अच्छा पहले ये समझो कि motion in a straight line कहते किसे हैं, सीधे चलने का मतलब क्या है। सीधे चलने का मतलब भाई सीधे चलना है। अच्छा, इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। क्या है एग्जाम्पल? फॉर एग्जाम्पल ले लो कोई ऑब्जेक्ट है जो अपनी जर्नी स्टार्ट करता है ओ से, और ओ को हम रेफरेंस पॉइंट मानेंगे। मान लो कोई ऑब्जेक्ट है, for example this is a car, ये कोई कार है, ये कार ओ से चलना स्टार्ट करता है, तो जहां से कोई ऑब्जेक्ट निकलता है, जहां से कोई ऑब्जेक्ट चलना स्टार्ट करता है, अपनी जर्नी स्टार्ट करता है, उसको हम रेफरेंस पॉइंट कहते हैं या हम उसको ओरिजिन भी कहते हैं। ठीक है, तो ओ को हम ओरिजिन मान लेते हैं, मतलब ये ऑब्जेक्ट ओ से चलना स्टार्ट कर रहा है। ठीक है, let A B and C represent the position of the object at different instants. ये जो सी है, बी है और ए है, ये तीन अलग-अलग जगह हैं जहां पर ये ऑब्जेक्ट मूव करके पहुंचेगा। ठीक है, मान लिया हमने फॉर एग्जांपल सी को हम मान लेते हैं कि सी मतलब मुंबई है, ठीक है, बी मतलब मान लेते हैं हम दिल्ली है, ठीक है, और ए का मतलब हम मान लेते हैं चेन्नई है, हाँ, और कोई ऑब्जेक्ट ओ से निकला है। ठीक है, तो सीधे चलने का मतलब क्या होता है ये समझो पहले। कोई ऑब्जेक्ट ओ से निकलता है, ओ से निकलते निकलते वो सी तक पहुंचता है, फिर बी तक पहुंचता है, फिर वो ए के पास पहुंचता है, और ए के पास पहुंचने के बाद वो वापस मुड़ जाता है, बी तक पहुंचता है, फिर वो बी तक पहुंचने के बाद सी तक पहुंच जाता है। मतलब क्या है? मतलब ये ऑब्जेक्ट सीधे गया और वापस लौटकर भी ये ऑब्जेक्ट सीधे वापस आया। इसी चीज को हम motion along a स्ट्रेट लाइन कहते हैं। समझ में आया motion अलोंग स्ट्रेट लाइन क्या है? अच्छा, अब आगे पढ़ते हैं। यहीं पर हमारा आता है डिस्टेंस किसे कहते हैं। डिस्टेंस किसे कहते हैं? The total path length covered by the object is OA plus OC। हमने देखा कि भाई जब ये हमारी कार थी, ये जो हमारी कार है ये ओ से चलना स्टार्ट करती है, बिल्कुल। अब जब चलना स्टार्ट करी तो ये कितना दूर चली? ये पहले ओ से पूरा ए तक गई, ठीक है, फिर वापस मुड़कर ये ए से पूरा सी तक गई। तो इस कार ने टोटल कितना डिस्टेंस कवर किया? सबसे पहले जीरो से 60 किलोमीटर, फिर वापस 60 किलोमीटर से इधर 35 किलोमीटर ये वापस आई और टोटल 60 किलोमीटर ये सीधे गई। मतलब टोटल इस कार ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया? ओ ए, ओ ए, ओ से लेकर ए तक गई, फिर ए से लेकर सी तक गई। इतना ही डिस्टेंस तो इस कार ने ट्रेवल किया ना। ओ ए 60 किलोमीटर है, ए सी कितना है? 35 किलोमीटर है। मतलब इस हमारी कार ने टोटल कितना डिस्टेंस कवर कर लिया? पंचानवे किलोमीटर। इसी को हम डिस्टेंस कहते हैं। डिस्टेंस क्या है? डिस्टेंस की बहुत ही सिंपल सी डिफिनीशन है, the total path length covered by the object is known as distance. अगर आपसे कोई पूछे कि डिस्टेंस किसे कहते हैं, सिंपल भाषा में कह देना कि भाई टोटल रास्ता कोई ऑब्जेक्ट जितना भी टोटल लेंथ कवर करता है उसको हम डिस्टेंस का नाम देते हैं। ठीक है, चलो समझ गए डिस्टेंस क्या है। अच्छा, this is the distance covered by the object. ये पंचानवे किलोमीटर हमारी गाड़ी चली है, तो टोटल डिस्टेंस हमारी गाड़ी कितनी कंप्लीट कर ली है? 60 किलोमीटर गई, 35 किलोमीटर वापस आई, मतलब पंचानवे डिस्टेंस, पंचानवे किलोमीटर की दूरी हमारी इस कार ने तय किया है। ठीक है, समझ गए। टू फाइंड द डिस्टेंस, अगर हमें डिस्टेंस का पता लगाना हो, अगर हमें यह पता लगाना हो कि कोई ऑब्जेक्ट कितना दूर चली है, तो हमें सिर्फ उसके न्यूमेरिकल वैल्यू को गिनना होगा। न्यूमेरिकल वैल्यू मतलब जैसे मैंने यहां पर गिना कि कार हमारी गई 5 किलोमीटर, 10 किलोमीटर, 15 किलोमीटर, 60 किलोमीटर गई, फिर 60 किलोमीटर से वापस आई 35 किलोमीटर, तो हमने न्यूमेरिकल वैल्यू को जोड़ा। ये जो गिनती है हमने केवल गिनती को गिना, हमने ये नहीं देखा कि कौन से डायरेक्शन में हमारी गाड़ी जा रही है। किसी भी डायरेक्शन में जाए, बस हम उसके किलोमीटर को गिन लिए, मतलब हमने उसके डिस्टेंस को पता कर लिया। तो किसी भी ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस को पता लगाने के लिए हमें केवल कितना किलोमीटर गाड़ी चलती है या कितना डिस्टेंस वो चलती है, इस बात का पता लगाने के लिए हमें केवल न्यूमेरिकल वैल्यू की जरूरत पड़ेगी। 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, 3 किलोमीटर, ये सब न्यूमेरिकल वैल्यू कहलाती है। ठीक है, न्यूमेरिकल वैल्यू को हम मैग्नीट्यूड भी कहते हैं। आगे 10th में, 11th में, 12th में आपको मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड कह के टीचर लोग पका देंगे, मैग्नीट्यूड का मतलब समझ लो, सीधी सी बात है गिनती। जैसे हम एक दो तीन चार दस बीस गिनते हैं ना, इसी को मैग्नीट्यूड कहते हैं। ठीक है, तो भाई अगर हमें डिस्टेंस पता लगाना हुआ तो हम टोटल कितना हमारी गाड़ी चली है, टोटल कितना रास्ता कवर किया है हमारी गाड़ी ने, अगर हमने इसको जोड़ लिया तो हम उस गाड़ी ने कितना डिस्टेंस कवर किया ये पता लगा लेंगे। ये बहुत ही सिंपल था। डिस्टेंस मतलब क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल हम घर से स्कूल तक जाते हैं और हमारे घर से स्कूल की दूरी 18 किलोमीटर है, तो हमने कितना डिस्टेंस कवर किया, 18 किलोमीटर कवर किया। सिंपल सी चीज थी डिस्टेंस। ठीक है, आगे चलते हैं, डिस्प्लेसमेंट किसे कहते हैं। डिस्प्लेसमेंट थोड़ा सा अलग है। क्या है displacement? The shortest distance measured from the initial to the final position of an object is known as the displacement. मतलब क्या है? मतलब गाड़ी जहां से चली और आखिर में जहां पर पहुंची वहां का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, शॉर्टकट लेकर जितनी दूरी होती है उसी को हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? चलो एक एग्जाम्पल से समझाता हूं। फॉर एग्जाम्पल यहां पर देखो, हमारी गाड़ी, हमारी जो कार थी, कार हमारी फॉर एग्जाम्पल ये हमारी कार है, ठीक है। मान लो हमारी कार यहां से ओ से चलती है ए तक, ठीक है, ए से वापस आती है सी तक, तो इस गाड़ी का इनिशियल पोजीशन मतलब गाड़ी कहां से स्टार्ट करी थी, जीरो से, फाइनल कहां पहुंची है, 25 पर, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, कितना किलोमीटर, केवल 25 किलोमीटर। ठीक है, तो डिस्प्लेसमेंट समझ गए, इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच में जो अंतर होता है इसी को हम डिस्प्लेसमेंट का नाम देते हैं। अगर हमें डिस्प्लेसमेंट पता लगाना हुआ, हम कैसे पता लगाएंगे? Difference between the initial and final position of the object will give you the numeric value of displacement. हमें अगर पता लगाना हो, फॉर एग्जाम्पल देखो, एक यहां पर और, और एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई ऑब्जेक्ट है, कोई इंसान है, ठीक है, कोई इंसान यहां गया 10 किलोमीटर चल लिया, फिर यहां से यहां आ गया 15 किलोमीटर चल लिया, ठीक है, फिर यहां से ये यहां आ गया, फिर 10 किलोमीटर चल लिया ये, ठीक है, और यहीं पर आके ये रुक गया, ठीक है। अब अगर हमें डिस्टेंस पता लगाना हुआ तो ये ऑब्जेक्ट पहले 10 किलोमीटर गया, फिर 15 किलोमीटर गया, 10 और 15 हो गया हमारा 25 किलोमीटर, फिर 10 किलोमीटर आया, मतलब इस ऑब्जेक्ट ने टोटल कितना डिस्टेंस कवर किया, 35 किलोमीटर। लेकिन अगर हमें इसका डिस्प्लेसमेंट पता लगाना हुआ तो इनिशियल पोजीशन मतलब जहां से गाड़ी चलना स्टार्ट की है और जहां पर आखिर में पहुंची है, इन दोनों के बीच में जितना डिस्टेंस होता है यही डिस्प्लेसमेंट कहलाता है। ठीक है, डिस्प्लेसमेंट समझ गए। डिस्प्लेसमेंट हमेशा हमेशा के लिए याद कर लो, the shortest distance measured from the initial and final position of the object is known as the displacement. मतलब जहां से चलना स्टार्ट किया था, जहां से हमारी गाड़ी ने चलना स्टार्ट किया था और जहां पर गाड़ी आखिरी बार पहुंची है, उसके बीच में जितनी दूरी होती है इसी को हम डिस्प्लेसमेंट का नाम देते हैं। ठीक है, समझ में आया? आई होप कोई दिक्कत नहीं होगी। चलो आगे बढ़ते हैं। वाओ, पूछने वालों ने क्या क्या नहीं पूछा होगा, मेरा वादा है तुमने ऐसा क्वेश्चन नहीं देखा होगा। क्या है क्वेश्चन? पूछ रहा है कि can the magnitude of the displacement be equal to the distance travelled by an object. बड़ा ही दिमागदार क्वेश्चन है, अगर दिमाग होगा तो कर ले जाओगे। पूछ रहा है कि क्या कभी कोई ऐसा संयोग बन सकता है कि डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू डिस्टेंस के बराबर हो जाए। जैसे हमने यहां पर क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि भाई कार हमारी यहां से चली, यहां ए तक आई, फिर वापस मुड़कर सी तक गई। मतलब कार ने कितना डिस्टेंस कवर किया, कार ने 95 किलोमीटर ट्रेवल किया। लेकिन वहीं पर डिस्प्लेसमेंट कितना है, केवल 0 से लेकर 25 किलोमीटर तक। यही तो है ना शॉर्टेड डिस्टेंस, शॉर्टेड डिस्टेंस को ही तो हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। तो डिस्प्लेसमेंट यहां पर कितना है, यहां पर डिस्प्लेसमेंट हमारा है 25 किलोमीटर। तो क्वेश्चन अगले साइड में ये पूछ रहा है कि क्या कभी डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बराबर हो सकता है? अगर हो सकता है तो कौन से केस में? देखो यहां पर साफ-साफ लिखा गया है कि अगर कोई बॉडी, अगर कोई ऑब्जेक्ट या कोई व्यक्ति किसी एक दिशा में चलता है बिना वापस आए, मतलब फॉर एग्जाम्पल देख लेते हैं यहां पर, अगर कोई व्यक्ति यहां से चलना स्टार्ट करता है और वो सीधा चलता जाता है किसी एक डायरेक्शन में और वापस नहीं आता, तब इस केस में डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस के इक्वल हो सकता है। कैसे हो सकता है? फॉर एग्जाम्पल ये व्यक्ति यहां से चला और ए तक आया, यहां तक आने में इसने पंचानवे किलोमीटर की डिस्टेंस ट्रैवल किया, किया कि नहीं किया?
बिल्कुल किया मेरे भाई। और डिस्प्लेसमेंट कितना है? डिस्प्लेसमेंट भी तो इतना ही है ना, क्योंकि जीरो से लेकर साठ तक पहुंचने का केवल यही इकलौता शॉर्टकट है, ये इकलौता, ये शॉर्टेड डिस्टेंस है, ठीक है। तो यहां पर डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों 95 किलोमीटर है। तो किस केस में डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस इक्वल हो सकता है? ऐसा केस या ऐसी संयोग जब बॉडी हमारा, जब कोई भी व्यक्ति या कोई भी ऑब्जेक्ट किसी एक ही दिशा में चलता है बिना वापस आए, तब इस केस में डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस के इक्वल हो सकता है। समझ गए ना, डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस के कब इक्वल होता है। चलो आगे पढ़ते हैं कि एक, एक यहां पर बूझो ने ना बहुत ही पते की बात बताई है, कहा है कि magnitude of displacement can be zero but distance can not. बहुत ही मजेदार बात बताई है बूझो ने, कहा है कि भैया कभी-कभी ना डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो जीरो हो सकता है, कभी-कभी डिस्प्लेसमेंट जीरो हो सकता है, लेकिन डिस्टेंस हमारा कभी भी जीरो नहीं हो सकता। मतलब क्या है? मतलब ये है, फॉर एग्जाम्पल यहां से कोई कार है, वो यहां से चलकर, यहां से चलकर, यहां से चलकर यहां जाती है, फिर वो वापस, फिर वो वापस वहीं जगह पर आ जाती है जहां से वो चली हुई है। तो इसने कितना डिस्टेंस कवर किया? दो मीटर गई, दो मीटर आई, तो डिस्टेंस कितना हो गया? डिस्टेंस हो गया चार मीटर। दो मीटर जाना प्लस दो मीटर आना इक्वल टू इसने डिस्टेंस कितना कवर किया? चार किलोमीटर। लेकिन यहीं पर अगर हम इसका डिस्प्लेसमेंट देखें, डिस्प्लेसमेंट अगर हम इसका देखें तो डिस्प्लेसमेंट कितना है इसका? ये दो मीटर गई, दो मीटर आई, वापस तो उसी जगह पर आ गई ना। इनिशियल पोजीशन फाइनल पोजीशन के बराबर हो गया। इस केस में डिस्प्लेसमेंट कितना है? जीरो किलोमीटर। ठीक है, तो यही बूझो बता रहा है कि भाई कभी-कभी डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाता है लेकिन डिस्टेंस कभी भी जीरो नहीं होता। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। वाओ, नेक्स्ट मजेदार topic, uniform motion and non uniform motion. Uniform motion क्या है, किसे कहते हैं, इसकी जरूरत नाइन, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ हर क्लासेस में है। जान लो आज यूनिफॉर्म motion किसे कहते हैं, नाम से ही क्लियर है। यूनिफॉर्म का मतलब क्या होता है? यूनिफॉर्म का मतलब जब सभी ने एक जैसे कपड़े पहने हों, बिल्कुल ऐसे ही यूनिफॉर्म motion होता है। एग्जाम्पल से समझते हैं, अगर कोई ऑब्जेक्ट है या कोई व्यक्ति है, कोई भी इंसान है, अगर वो एक सेकेंड में पांच मीटर डिस्टेंस ट्रेवल करता है, वो जीरो से चलता है और पांच मीटर तक पहुंच जाता है एक सेकेंड में। फिर अगला पांच मीटर वो अगले सेकेंड में पहुंचता है, ठीक है, फिर अगला पांच मीटर भी वो अगले एक सेकेंड में पहुंच जाता है। इस केस में क्या हुआ है, इस केस में क्या हुआ है, in this case the object covers equal distance in equal interval of time. ये जो व्यक्ति है ये पांच मीटर एक सेकंड में चल रहा है, तो अगला पांच मीटर भी ये एक ही सेकंड में चल रहा है, अगला पांच मीटर भी ये एक ही सेकंड में चल रहा है, मतलब पर सेकंड ये पांच मीटर चल रहा है, इक्वल डिस्टेंस इक्वल टाइम में कवर कर रहा है, हर एक सेकंड में ये पांच मीटर की दूरी कवर करता है। तो ऐसे motion को, ऐसे चाल को हम यूनिफॉर्म motion कह सकते हैं, या ऐसे कह सकते हैं जिसमें स्पीड सेम होती है, फाइव मीटर पर सेकेंड। ठीक है, समझ में आया यूनिफॉर्म motion क्या होता है? जब कोई व्यक्ति या कोई ऑब्जेक्ट इक्वल टाइम में इक्वल दूरी कवर करे, हर एक सेकंड में यहां पर यह व्यक्ति पांच मीटर चल रहा है, इस वजह से हम कह सकते हैं कि ये ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म motion में है। समझ में आया? अब नॉन यूनिफॉर्म किसे कहेंगे? नॉन यूनिफॉर्म motion का मतलब क्या है, एग्जाम्पल से समझते हैं। कोई व्यक्ति है, कोई इंसान है, अगर वो एक सेकंड में, मान लो वो एक सेकंड में जीरो से तीन मीटर तक जा रहा है, लेकिन अगले एक सेकंड में वो तीन मीटर से सात मीटर यानी चार मीटर चल गया। फिर अगले एक सेकंड में वो सात मीटर से बारह मीटर यानी सात पांच बारह, पांच मीटर चल गया। मतलब यहां पर जो स्पीड है वो कांस्टेंट नहीं है, एक जैसी नहीं है। ये व्यक्ति एक सेकंड में तीन मीटर, अगले एक सेकंड में चार मीटर, अगले एक सेकंड में पांच मीटर कवर कर रहा है। तो इस केस में क्या हो रहा है, इन दिस केस जो ऑब्जेक्ट है, जो व्यक्ति है, वो अनइक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। मतलब एक सेकंड लग रहा है तीन मीटर, अगले एक सेकंड में उसने चार मीटर कवर कर लिया, अगले एक सेकंड में उसने पांच मीटर कवर कर लिया। मतलब इसने अनइक्वल डिस्टेंस कवर की इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। ऐसे motion को हम नॉन यूनिफॉर्म motion कहते हैं। नॉन यूनिफॉर्म motion में जो स्पीड होती है वो क्या होती है, वो वेरिएंट होती है, मतलब कांस्टेंट नहीं होती, लगातार एक ही स्पीड नहीं बनी होती है। जैसे पिछला वाला जो हमने यूनिफॉर्म motion देखा था, यूनिफॉर्म motion में स्पीड कितना था, पांच मीटर पर सेकेंड, हर एक सेकेंड में पांच मीटर जा रहा था ये व्यक्ति। लेकिन यहां पर पहले सेकंड में तीन मीटर, दूसरे सेकंड में चार मीटर, तीसरे सेकंड में पांच मीटर, ठीक है। तो ऐसे motion को हम नॉन यूनिफॉर्म motion का नाम देते हैं।
Did you get it? Activity number 8.5। इस एक्टिविटी में है क्या, थोड़ा ध्यान से पढ़ना, बड़ी ही मजेदार एक्टिविटी है। The data regarding the motion of two objects A and B are given in table 8.1। ये जो टेबल 8.1 है ना, इस टेबल में क्या दिया गया है, एक ऑब्जेक्ट है ए और दूसरा ऑब्जेक्ट है बी। इन दोनों के motion का डाटा दिया गया है यहां पर। मतलब ये दोनों ऑब्जेक्ट ए और बी कितने समय में कितना मीटर चले हैं वो यहां पर इनके कॉलम में दिया गया है। आपको क्या करना है, इनको ध्यान से पढ़ो, एग्जामिन देम केयरफुली, और ये बताओ कि कौन सा ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म motion में है और कौन सा ऑब्जेक्ट नॉन यूनिफॉर्म motion में है। आपको यहां पर इतना बताना है कि कौन सा ऑब्जेक्ट ए और बी में से कौन सा ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्मली चल रहा है और कौन सा ऑब्जेक्ट नॉन यूनिफॉर्मली चल रहा है। तो आपने यहां पर देखा है कि 9:30 से 9:45 के बीच में कितने मिनट का गैप है, 15 मिनट का। ऐसे ही 9:45 और 10 के बीच में भी 15 मिनट का गैप है, 10 से 10:15 के बीच में 15 मिनट का गैप है। मतलब यहां पर सभी के बीच में 15-15 मिनट का गैप है। ऑब्जेक्ट ए हर 15 मिनट पर 10 मीटर चलता है। अगले 15 मिनट में 10 मीटर और चल लिया, अगले 15 मिनट में 10 मीटर और चल लिया, अगले 15 मिनट में 10 मीटर और चल लिया, अगले 15 मिनट में 10 मीटर और चल लिया। तो यहां पर जो ऑब्जेक्ट ए है ना, वो हर 15 मिनट पे 10 मीटर चल रहा है। मतलब इक्वल टाइम पर इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है। अगले 15 मिनट में भी 10 मीटर, अगले 15 मिनट में भी 10 मीटर, अगले 15 मिनट में भी 10 ही मीटर चला। मतलब जो ऑब्जेक्ट ए है वो यूनिफॉर्म motion में है, और जाहिर सी बात है जब ऑब्जेक्ट ए यूनिफॉर्म motion में है तो object B non uniform motion में है। तुम देख पा रहे हो ऊपर, सिंपली देख सकते हो कि 12 से 19 7 का गैप है, 19 से 23 4 का गैप है, 23 से 20, 35 12 का गैप है। मतलब हर 15 मिनट पे अपनी डिस्टेंस बदल रहा है। तो यहां पर ये बी वाला ऑब्जेक्ट नॉन यूनिफॉर्म motion में है। समझ गए? चलो आगे बढ़ते हैं। अब आता है हमारा टॉपिक नंबर 8.2, measuring the rate of motion. मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट कितनी स्पीड से चल रहा है, इस चीज को हम मेजर करना सीखेंगे इस पर्टिकुलर टॉपिक, टॉपिक नंबर 8.2 में। यहां पर आपके लिए दो फिगर्स दिए गए हैं। पहले फिगर में आपने देखा ही होगा, लाइव मैच जब चलता है, जब क्रिकेट आता है, तो जैसे ही बॉलर बॉल को फेंकता है ना, तो उस बॉल की स्पीड नीचे लिखकर आ जाती है। यहां पर देख रहे हो, छह के छह बॉल की स्पीड नीचे दी गई है, ठीक है। और दूसरा फिगर देखो, यहां पर ये साइन बोर्ड बताया गया है, ये साइन बोर्ड है यहां पर, और इस साइन बोर्ड में बताया गया है स्पीड की लिमिट। मतलब यहां पर इस रोड पर छोटी गाड़ियां 50 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से चल सकती हैं और बड़ी गाड़ियां 40 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से चल सकती हैं, वो इस साइन बोर्ड में बताया गया है। ठीक है, look at the situations given in above figures. इन दोनों फिगर्स को ध्यान से देखो। अगर बॉलिंग स्पीड 143 किलोमीटर पर घंटे है तो इसका मतलब क्या है? What does it mean? क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि भैया जिस स्पीड से ये बॉलर बॉल को फेंक रहा है, अगर ये बॉल इसी स्पीड से चलती रही तो ये बॉल एक घंटे में 143 किलोमीटर दूर चली जाएगी। ठीक है, तो पहले फिगर का मतलब समझ गए। दूसरा फिगर क्या बताने की कोशिश कर रहा है? दूसरे फिगर में भाई वार्निंग दी गई है। किस तरीके की वार्निंग? वार्निंग दी गई है कि जितनी भी छोटी गाड़ियां हैं वो 50 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से चलेंगी और जितनी भी बड़ी गाड़ियां हैं वो 40 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से चलेंगी। ये इनकी स्पीड का लिमिट होना चाहिए, अगर इससे क्रॉस करोगे तो तुम्हारा एक्सीडेंट हो सकता है। ठीक है, तो दूसरे वाले फिगर में वार्निंग दी गई है और तीसरे वाले फिगर मतलब पहले वाले फिगर में बॉल की स्पीड बताई गई है। समझ में आया? ओके, आगे चलते हैं और पढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। ओके, आगे देखते हैं। Different objects may take different amount of time to cover a given distance. क्या कहा गया है? कहा गया है कि भाई दो ऑब्जेक्ट्स अलग-अलग समय ले सकते हैं एक ही दूरी को कवर करने में। फॉर एग्जाम्पल, इस ऑब्जेक्ट को भी एक किलोमीटर चलना है और इस ऑब्जेक्ट को भी एक किलोमीटर चलना है, तो मे बी ये ऑब्जेक्ट एक किलोमीटर जाने में थोड़ा ज्यादा टाइम लगाए और हो सकता है ये ऑब्जेक्ट एक किलोमीटर जाने में बहुत कम टाइम लगाए। ऐसा हो सकता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि भाई कुछ चीजें तो बड़ी तेज चलती हैं, वो जल्दी से डिस्टेंस को कवर कर लेती हैं, लेकिन कुछ चीजें बहुत ही स्लो चलती हैं, बहुत ही धीरे चलती हैं, इसलिए उन्हें डिस्टेंस कवर करने में टाइम लगता है। The rate at which objects move can be different. क्या कहा गया है? क्या कहा गया है? कहा गया है कि भाई कोई चीज स्लो चलती है, कोई चीज फास्ट चलती है, मतलब उनका जो रेट है, उनकी जो स्पीड है वो अलग-अलग हो सकती है। जैसे साइकिल की स्पीड कम होती है, हमारे मोटरसाइकिल की स्पीड ज्यादा होती है। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि अलग-अलग चीजों की स्पीड सेम हो सकती है, एक जैसी हो सकती है। अब हमें स्पीड का पता लगाना हुआ तो कैसे लगाएंगे हम? कैसे हम पता लगाएंगे कि कोई ऑब्जेक्ट कितनी स्पीड से चल रहा है? कैसे पता लगाएंगे? One of the ways of measuring the rate of motion of an object is to find out the distance travelled by the object in unit time. अगर हमें पता लगाना हुआ कि भाई कितनी स्पीड से कोई चीज चल रही है तो हम क्या करेंगे? हम कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है उस ऑब्जेक्ट ने, कितने टाइम में किया है, डिवाइड कर देंगे, हमारा स्पीड निकल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल कोई कार है, कोई कार है, ठीक है। अब इस कार ने टोटल 10 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल किया और यहां पर पहुंच गई। और कितने टाइम में ट्रेवल किया, मान लो 2 घंटे में ट्रेवल किया। तो डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, 10 किलोमीटर। 10 को हम ऊपर लिख देंगे, 10 किलोमीटर। कितने घंटे में, 2 घंटे में। डिवाइड कर दो, टू वन जा टू, टू टू जा टू, फाइव जा टेन, मतलब कितना बच गया। स्पीड कितनी है इस कार की, स्पीड कितनी है इस कार की, 5 किलोमीटर पर आवर। तो स्पीड निकालना आ गया। अगर हमें किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड निकालनी है तो हम डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया उस ऑब्जेक्ट ने, कितने टाइम में किया, उसको डिवाइड कर देंगे, हमारे पास स्पीड की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, the quantity is referred to as speed. हम इसे क्या कहते हैं, हम इसे स्पीड का नाम देते हैं। समझ गए। The SI unit of speed is metre per second. हम मैथमेटिक्स के कैलकुलेशन के लिए, फिजिक्स में कैलकुलेशन करने के लिए स्पीड का सबसे छोटी यूनिट का यूज करते हैं, एसआई यूनिट का यूज करते हैं। स्पीड की एसआई यूनिट क्या है, मीटर पर सेकेंड। एसआई क्या होता है यार, देखो एसआई यूनिट का मतलब क्या होता है, हम बोलने को तो कुछ भी कह सकते हैं। हम कह सकते हैं कि कोई गाड़ी 20 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से चल रही है, हम कह सकते हैं कि कोई गाड़ी 20 मीटर पर सेकेंड के हिसाब से चल रही है। बोलने को तो हम कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन लिखने के लिए, आपके एग्जाम में लिखने के लिए, आपके मैथमेटिक्स के एग्जाम में लिखने के लिए, फिजिक्स के एग्जाम में लिखने के लिए, जहां भी स्पीड की वैल्यू आप बताते हो ना, तो हमेशा वो वैल्यू मीटर पर सेकेंड में बताया करो। इससे क्या होता है, इससे एग्जामिनर के माइंड में इंपैक्ट अच्छा पड़ता है। ठीक है, this is represented by the symbol metre per second और मीटर पर सेकेंड। हम मीटर पर सेकेंड को इन दो सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, मीटर सेकेंड का माइनस वन या मीटर पर सेकेंड। ठीक है, हम स्पीड के एसआई यूनिट को इन दो तरीकों से एक्सप्रेस करते हैं, लिखते हैं। और भी बहुत सारी यूनिट्स हैं स्पीड की, लेकिन हम उसको कैलकुलेशन में यूज नहीं करते हैं। जैसे सेंटीमीटर पर सेकेंड हो गया, किलोमीटर पर आवर हो गया, ये सभी भी स्पीड की एसआई यूनिट नहीं है, लेकिन ये स्पीड की क्या है, ये स्पीड की यूनिट कहलाती हैं। Centimetre per second, kilometre per hour. ठीक है, to specify the speed of an object we require only its magnitude. कहा गया है कि अगर हमें किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड पता करनी है ना, तो हम केवल उस ऑब्जेक्ट के मैग्नीट्यूड का पता करेंगे। मैग्नीट्यूड का मतलब केवल हम ये पता करेंगे कि वो ऑब्जेक्ट कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, कितने टाइम में किया, डिवाइड कर देंगे, हमारा स्पीड का मैग्नीट्यूड निकलकर बाहर आ जाएगा। ठीक है, स्पीड पता करने के लिए हमें केवल न्यूमेरिक वैल्यू की जरूरत पड़ेगी, हमें डायरेक्शन की जरूरत नहीं पड़ती है। गाड़ी किसी भी डायरेक्शन में जाए, बस हम स्पीड का पता डिस्टेंस अपॉन टाइम करके लगा सकते हैं। समझ में आया? कोई दिक्कत तो नहीं है? आगे बढ़ते हैं। The speed of an object need not to be constant. अब ये तो हम सभी को पता है यार कि, अ, ऐसा तो हो नहीं सकता है कि किसी चीज की स्पीड लगातार सेम स्पीड बनी रहे। कभी-कभी गाड़ी 30 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से चलती है, कभी-कभी गाड़ी 100 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से चलती है। ट्रैफिक है तो गाड़ी स्लो चलेगी, एकदम खाली हाईवे मिल गया तो गाड़ी हमारी बहुत तेज चलेगी, ऐसा होता है ना।
अब ऐसा किस लिए होता है? In most cases objects will be in non uniform motion. हमारे अगल-बगल जितनी भी चीजें चलती हैं ना, ज्यादातर केसेस में ये सारी चीजें ना कभी तेज चलती हैं, कभी धीरे चलती हैं। जैसे हम इंसान ही, हम इंसान कभी दौड़ के चलते हैं, उसमें हमारी स्पीड ज्यादा होती है। हम कभी-कभी चल के चलते हैं, वहां पर हमारी स्पीड कम होती है। कभी हम साइकिल अपनी तेज चलाते हैं, कभी धीरे चलाते हैं। मतलब इस दुनिया में जितनी भी चीजें हैं जो मूव कर रही हैं वो ज्यादातर नॉन यूनिफॉर्म motion में है, मतलब उनका स्पीड घटता और बढ़ता रहता है। Therefore we describe the rate of motion of such objects in terms of their average speed. देखो भाई, अलग-अलग चीजें कभी धीरे चलती हैं, कभी तेज चलती हैं, तो हर टाइम हम उनकी स्पीड को तो नोट नहीं कर सकते ना, इसलिए हम उनकी एवरेज स्पीड को नोट डाउन करते हैं। एवरेज का मतलब समझते हो ना? देखो एवरेज स्पीड कैसे निकालोगे, देखो यहां पर लिखा गया है कि the average speed of an object is obtained by dividing the total distance by the total time taken. Average speed निकालने का फॉर्मूला यहां पर दिया गया है। देखो एवरेज स्पीड निकालने का फॉर्मूला यहां पर दिया गया है। जैसे एवरेज स्पीड कैसे निकालोगे, फॉर एग्जाम्पल कोई इंसान है, कोई इंसान है, ठीक है, वो पहले एक घंटे में दो किलोमीटर चलता है, ठीक है, फिर वो अगले एक घंटे में, अगले एक घंटे में तीन किलोमीटर चलता है, ठीक है, फिर वो अगले एक घंटे में मान लो पांच किलोमीटर चलता है। अब हमें इस इंसान के एवरेज स्पीड को निकालना हुआ तो कैसे निकालोगे एवरेज स्पीड को? एवरेज स्पीड का फॉर्मूला है टोटल डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, तो total distance two kilometre plus three kilometre plus five kilometre, तीन दो पांच, पांच पांच दस किलोमीटर टोटल डिस्टेंस ट्रेवल किया गया, ठीक है, अपॉन टोटल टाइम टेकन, कितना समय लिया गया है, तो एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, तीन घंटे टाइम लिए गए हैं। जब डिवाइड करोगे तो हमारा कुछ नाइन पॉइंट कुछ करके हमारा nine point three kilometre per hour आएगा, ठीक है। तो ये हो गई हमारी इस इंसान की एवरेज स्पीड, मतलब ये इंसान हर घंटे, सॉरी नाइन पॉइंट नहीं, थ्री पॉइंट, थ्री पॉइंट, एक सेकेंड थोड़ा इरेज करके हम फिर से लिखते हैं इसको। इसकी एवरेज स्पीड क्या हो गई इस इंसान की, थ्री पॉइंट थ्री हो गई, मतलब ये इंसान पर घंटे तीन किलोमीटर चल रहा है। समझ गया? चलो, if an object travels a distance s in time t, then its speed v is v equal to s upon t। क्या कहा गया है? कहा गया है कि मान लो अगर एवरेज स्पीड को हम v मान ले, ठीक है, टोटल डिस्टेंस को मान लो हम s मान लेते हैं और टाइम टेकन को हम t मान लेते हैं, तो हम इस पूरे फॉर्मूले को इस तरीके से भी तो लिख सकते हैं ना, बिल्कुल लिख सकते हैं। Let us understand this by an example. हम एवरेज स्पीड को एक एग्जांपल से समझते हैं। एक एग्जांपल यहां पर दिया गया है कि मान लो कोई कार है जो 100 किलोमीटर टोटल डिस्टेंस कवर करती है दो घंटे में, आपको इसका एवरेज स्पीड निकालना है। तो एवरेज स्पीड क्या होता है? टोटल डिस्टेंस 100 किलोमीटर अपॉन दो घंटे में कट गया, कितना आया एवरेज स्पीड इसका? 50 किलोमीटर पर आवर। एक घंटे में 50 किलोमीटर इस कार की एवरेज स्पीड है, ठीक है। Its average speed is 50 kilometre per hour. लेकिन एक बात याद रखना, एवरेज स्पीड का मतलब क्या होता है? अगर किसी कार ने, अगर किसी भी कार ने दो घंटे में, मान लो पहले घंटे में वो और दूसरे घंटे में मिलाकर दो घंटे में इसने 100 किलोमीटर चला, तो ऐसा हो सकता है कि पहले घंटे ये 40 किलोमीटर ही चला हो, दूसरे घंटे इसने 60 किलोमीटर चल दिया हो। मतलब इसकी स्पीड ना हो सकती है कि कभी कम रही हो कभी ज्यादा रही हो, लेकिन ये जो 50 किलोमीटर आवर की स्पीड है ये इसकी एवरेज स्पीड कहलाएगी। मतलब औसतन ये गाड़ी इस स्पीड से चली है तभी वो दो घंटे में 100 किलोमीटर कवर कर ली है। ठीक है, समझ में आया? Is it okay? Okay, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एवरेज स्पीड का एक क्वेश्चन है, बहुत ही धमाकेदार क्वेश्चन है, देखते हैं क्या है। एग्जाम्पल नंबर 8.1 बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में आपको भैया सिर्फ एवरेज स्पीड निकालनी है ऑब्जेक्ट की। तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला हमेशा याद रखना, ऐसे क्वेश्चंस को तो चुटकियों में हलवा समझ के खा जाओगे। एवरेज स्पीड की जो फॉर्मूला है वो क्या है? ये कहता है एवरेज स्पीड की भाई जितना टोटल डिस्टेंस कवर किया है ऑब्जेक्ट ने उसको डिवाइड कर दो तुम टोटल टाइम से, तुम्हारा एवरेज स्पीड निकल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले टोटल डिस्टेंस गिनते हैं। तो कोई ऑब्जेक्ट है, पहले 16 मीटर चला फिर 16 मीटर चला, तो इस ऑब्जेक्ट ने 16 प्लस 16 यानी कि 32 मीटर, ठीक है, 16 प्लस 16 32 मीटर ये ऑब्जेक्ट चला है। ठीक है, और इस ऑब्जेक्ट ने टाइम कितना लिया? पहली बार में 4 सेकेंड, दूसरी बार में 2 सेकेंड, मतलब 4 सेकेंड 2 सेकेंड हो गया 6 सेकेंड। अब हमारे पास टोटल डिस्टेंस भी पता चल गया है और टोटल टाइम भी पता चल गया है, डिवाइड कर दो, आंसर हमारा आ जाएगा। Topic number 8.2.1 speed with direction. हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे कि अगर स्पीड के साथ साथ हम ये भी बताएं कि कोई ऑब्जेक्ट किस डायरेक्शन में जा रही है तो इस चीज को हम क्या कहेंगे। सिंपल सी भाषा में इस चीज को हम वेलोसिटी कहते हैं। तो इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे भाई वेलोसिटी क्या है, नाम तो सुना होगा वेलोसिटी का कभी ना कभी कहीं ना कहीं। ठीक है, अब पढ़ते हैं कि एक्चुअल में वेलोसिटी कहते किसे हैं। बहुत ही सिंपल है, अगर भाई स्पीड के साथ साथ ये भी बताया जाए कि कोई ऑब्जेक्ट किस डायरेक्शन में जा रहा है, समझ जाना उस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी बताई जा रही है। ठीक है, the rate of motion of an object can be more comprehensive if we specify its direction of motion along with its speed. कहा गया है भाई कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट किस रेट से चल रहा है इस चीज का पता लगाना हमारे लिए और भी आसान हो सकता है। कब आसान हो सकता है? अगर हम उस ऑब्जेक्ट की स्पीड के साथ-साथ ये भी पता लगाएं कि वो ऑब्जेक्ट कौन सी डायरेक्शन में जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल लेते हैं, कोई व्यक्ति है वो आगे जा रहा है दो किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से, और वो दो किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से नॉर्थ डायरेक्शन में चल रहा है। तो यहां पर इस व्यक्ति की स्पीड प्लस डायरेक्शन दोनों बताया गया है। इसी चीज को तो हम क्या कहते हैं? वेलोसिटी कहते हैं। ठीक है, समझ में आया? The quantity that specifies both these aspects is called velocity. एक ऐसी क्वांटिटी जिसमें स्पीड और डायरेक्शन दोनों को स्पेसिफाई किया जाए, दोनों का पता लगाया जाए, ऐसे क्वांटिटी को हम वेलोसिटी का नाम देते हैं। समझ रहेगा, याद रहेगा वेलोसिटी किसे कहते हैं? वेलोसिटी की डेफिनेशन रट लो। The quantity that specifies both, both यानी स्पीड और डायरेक्शन दोनों को जो पता लगाए, ऐसे क्वांटिटी को हम वेलोसिटी का नाम देते हैं। Velocity is the speed of an object moving in a definite direction. Exact definition तो यहां पर लिखी गई है। कहा गया है कि भाई अगर हमें वेलोसिटी का पता लगाना है तो कैसे लगाएंगे? देखो, कोई भी ऑब्जेक्ट की स्पीड कितनी है प्लस वो कौन से डायरेक्शन में जा रहा है, इन दोनों चीजों का अगर हम पता लगा लेंगे तो हम वेलोसिटी को निकाल सकते हैं। वेलोसिटी का फॉर्मूला नीचे दिया गया है, मैं बताता हूं अभी आपको। The velocity of an object can be uniform और वेरिएबल। हो सकता है कि किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी कम हो, हो सकता है कि किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी ज्यादा हो। जैसे स्पीड कम और ज्यादा होती रहती है, वैसे वेलोसिटी भी कम और ज्यादा होती रहती है। It can be change by changing the object's speed, direction और बोथ। कहा गया है कि भाई वेलोसिटी को हम बदल सकते हैं, मतलब कभी वेलोसिटी कम हो सकती है, कभी वेलोसिटी ज्यादा हो सकती है। ये कम और ज्यादा कैसे हो सकता है? अगर किसी ऑब्जेक्ट की स्पीड बढ़ा दिया जाए या घटा दिया जाए तो उसकी वेलोसिटी भी बढ़ जाती है और घट जाती है। या किसी ऑब्जेक्ट के डायरेक्शन को चेंज कर दिया जाए तब भी वेलोसिटी घट और बढ़ सकती है। या स्पीड और डायरेक्शन अगर हम दोनों को चेंज कर देंगे तब भी वेलोसिटी में फर्क पड़ेगा, वेलोसिटी कम और ज्यादा हो जाएगी। ठीक है, मतलब वेलोसिटी स्पीड के जैसे ही कम और ज्यादा होती रहती है। अगर कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है किसी स्ट्रेट लाइन में, ठीक है, किसी वेरिएबल स्पीड से चल रहा है। वेरिएबल स्पीड का मतलब कोई ऑब्जेक्ट है जो अलग-अलग स्पीड से चल रहा है। जैसे रोड पर कोई कार चल रही है, कोई कार ट्रैफिक में धीरे चल रही है, उसे खाली रोड मिलता है तो वो तेज चल रही है। We can express the magnitudes of its rate of motion in terms of average velocity. जैसे हमने यहां पर एवरेज स्पीड निकाला था ना, हमने देखा था कि भाई अलग-अलग गाड़ियां, अलग-अलग चीजें अलग-अलग स्पीड से चलती हैं, तो हमें उसका एवरेज स्पीड पता करना पड़ेगा। ऐसे ही अलग-अलग चीजों की वेलोसिटी भी तो अलग होती है ना। देखो वेलोसिटी का मतलब सिंपल है यार, वेलोसिटी का मतलब बहुत सिंपल है, बस स्पीड के साथ-साथ हम जिस वैल्यू में डायरेक्शन भी बता दें, समझ जाना वो हमारी वेलोसिटी है। समझ में आया? समझ में आया? चलो अब देखो, अब यहां पर कहा गया है कि अगर हमें वेलोसिटी को एक्सप्रेस करना है न्यूमेरिक वैल्यू में तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एवरेज वेलोसिटी निकालनी पड़ेगी। एवरेज वेलोसिटी हम कैसे निकालेंगे? जैसे एवरेज स्पीड निकालते थे ना हम, बिल्कुल वैसे ही हम एवरेज वेलोसिटी निकाल सकते हैं। देखो आपको इस पूरे राम गाथा से जानने की क्या जरूरत है, आपको इनमें से इंपॉर्टेंट क्या जानना है, एवरेज वेलोसिटी की डेफिनेशन, एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला। एवरेज वेलोसिटी की डेफिनेशन क्या है? देखो average velocity is equal to initial velocity, मतलब कोई ऑब्जेक्ट कितनी स्पीड से चला है प्लस कितनी स्पीड उसकी लास्ट में थी, उसको अपॉन टू कर देंगे, हमारी एवरेज वेलोसिटी निकल आएगी। एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला समझ गए? देखो इसको ऊपर पढ़ते हैं कि in case the velocity of an object is changing at a uniform rate, then average velocity is given by the arithmetic mean of initial velocity and final velocity for a given period of time. Average velocity हम कैसे निकाल सकते हैं? फॉर एग्जाम्पल कोई ऑब्जेक्ट है, कोई कार है, ठीक है, वो अलग-अलग वेलोसिटी से चल रही है। पहले वो दो किलोमीटर पर आवर के हिसाब से चली है, फिर वो तीन किलोमीटर पर आवर के हिसाब से चली है, ठीक है। हम स्पीड और वेलोसिटी दोनों की जो यूनिट होती है वो सेम होती है, किलोमीटर पर घंटे, ठीक है। अब अगर हमें पता लगाना हुआ कि ये ऑब्जेक्ट की एवरेज वेलोसिटी कितनी है, तो क्या हम पता लगाएंगे? हम पता लगाएंगे कि कोई ऑब्जेक्ट जब चलना स्टार्ट किया था तब उसकी स्पीड कितनी थी, और जब वो ऑब्जेक्ट रुक गया तब उसकी स्पीड कितनी है। दोनों को प्लस करके डिवाइड कर दो टू से, हमें एवरेज वेलोसिटी का पता चल जाएगा। एवरेज वेलोसिटी को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, इस तरीके से भी हम लिख सकते हैं। एवरेज वेलोसिटी को हम v और ए वी लिख सकते हैं। इनिशियल वेलोसिटी को हम u लिख सकते हैं, फाइनल वेलोसिटी को हम v कहते हैं, ठीक है। तो भाई ये फॉर्मूला है हमारा एवरेज वेलोसिटी का, याद रखना इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस हमें इस चैप्टर में करने हैं। एवरेज वेलोसिटी क्या है? Initial velocity plus final velocity upon two. समझ में आया? Speed and velocity have the same units, that is metre per second. मैंने बताया ना, हमने स्पीड का जो यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड, वही सेम यूनिट होता है हमारा वेलोसिटी का। और स्पीड और वेलोसिटी में ज्यादा अंतर नहीं है, बस वेलोसिटी का मतलब डायरेक्शन भी बता दिया जाता है, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं। एक्टिविटी नंबर 8.6। इस एक्टिविटी में आपको क्या करना है, देखो बहुत ही आसान है कि measure the time it takes you to walk from the house to your bus stop और द स्कूल. कहा गया है कि भाई तुम्हारे घर से चलकर अगर तुम कहीं अपने बस स्टॉप पर जाते हो या अपने घर से चलकर तुम अपने स्कूल तक जाते हो तो ये पता लगाओ कि कितना टाइम लगता है तुम्हें अपने स्कूल में जाने में या तुम्हारी बस स्टॉप पर जाने में तुम्हें कितना टाइम लगता है। तो भाई तुम्हारे पास घड़ी है, स्कूल जल्दी खुलने वाले हैं, मेजर कर लेना कि घर से निकलने के बाद और स्कूल तक पहुँचने में हमें कितना टाइम लगता है, मेजर कर लेना। अच्छा मान लो कि अगर तुम 4 किलोमीटर पर घंटे के एवरेज स्पीड से चल रहे हो, ठीक है, मतलब तुम्हारी औसतन स्पीड 4 किलोमीटर पर घंटा है। अब तुम्हें बताना है कि कितना डिस्टेंस है तुम्हारा बस स्टॉप या स्कूल तुम्हारे घर से। देखो फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि तुम घर से निकलते हो, ठीक है, घर से निकलते हो और तुम्हारे स्कूल तक पहुँचने में तुम्हें 2 घंटे लगते हैं। कितने घंटे लगते हैं? 2 घंटे लगते हैं। और तुम्हारी एवरेज स्पीड मान लो 4 किलोमीटर पर आवर की है, मतलब तुम एक घंटे में कितना किलोमीटर जाओगे? 4 किलोमीटर। तो टोटल डिस्टेंस कितनी हुई? तुमने स्कूल तक चला 2 घंटे में, तो 2 घंटे में हम 8 किलोमीटर कवर करेंगे ना। तो भाई तुम्हारे घर से इस स्कूल की जो डिस्टेंस हो गई वो कितनी हो गई? 8 किलोमीटर। समझ आया? ये एक्टिविटी कैसी थी, कर लेना एक बार देख के। चलो आगे बढ़ते हैं एक्टिविटी नंबर 8.7 की तरफ। इस एक्टिविटी में आपसे पूछा है कि भाई अभी क्या है, अभी बारिश का मौसम चल रहा है, जब कभी भी बारिश होती है ना तो आपने देखा होगा कि बिजलियां कड़कती हैं, बिल्कुल कड़कती हैं। क्या आपने ऐसा नोटिस किया है कि बिजलियों के कड़कने की जो आवाज होती है उसको धरती तक पहुँचने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन जो लाइटनिंग होती है, जो बहुत तेज से, बहुत तेज से उजाला हो जाता है जब बिजलियां कड़कती हैं, तो वो हमें जल्दी दिखाई देता है, लेकिन आवाज थोड़ी देर में आती है। जब बिजलियां कड़कती हैं तो बिजलियों के कड़कने की आवाज तो थोड़ी लेट में आती है, लेकिन हमें लाइट पहले ही दिखाई दे देता है। ऐसा क्यों होता है? Can you answer why this happens? ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है भाई क्योंकि साउंड लेट में इसलिए पहुँचता है क्योंकि साउंड की स्पीड केवल कितनी है? 346 मीटर पर सेकेंड। और वहीं पर लाइट की स्पीड जानते हो, चौंक जाओगे, 3 लाख किलोमीटर पर सेकेंड। तो भाई ऑब्वियस सी बात है, जल्दी कौन पहुंचेगा? जो तेज चलेगा। तो लाइट तो तेज चल रहा है ना, तो लाइट इसलिए हमें धरती पर आसानी से और बहुत जल्दी दिख जाता है, ठीक है। Measure this time interval using a digital wrist watch और अ स्टॉप वॉच। आपको अगला क्या करना है, इस थर्ड पॉइंट में आपको क्या करना है, देखो जब कभी भी बिजली कड़के ना, तो जब आपको लाइट दिखाई दे, जब बिजलियों के कड़कने का उजाला दिखाई दे और उसके बाद जब आवाज आए, इनके बीच में देखो कि कितने समय का अंतर है। औसतन हम मान लेते हैं कि पांच सेकेंड या छह सेकेंड का डिफरेंस होता है। आपके पास घड़ी है, आप अभी भी बारिश का मौसम चल रहा है, जब भी बिजलियां कड़के ना तो पता लगाओ कि बिजलियों के कड़कने की जो लाइट आती है और जो आवाज आती है उनके बीच में कितना गैप है। मान लेते हैं हम पांच सेकेंड या छह सेकेंड का गैप है, ठीक है। अब आपको कैलकुलेट करना है डिस्टेंस। किस चीज का डिस्टेंस कैलकुलेट करना है? जहां से ये बिजलियों के कड़कने की आवाज आ रही है वहां से धरती तक की कितनी दूरी है, ये आपको पता लगाना है। अब डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है? डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है भाई स्पीड इनटू टाइम। तो स्पीड कितनी है? स्पीड साउंड की होती है 346 मीटर मल्टीप्लाइड बाय टाइम। अब आप अपनी घड़ी में टाइम देख लेना। फॉर एग्जांपल मैंने यहां पर ले लिया कि लाइट और साउंड के बीच में पांच सेकंड की दूरी है। आप अपने घड़ी से एक बार चेक कर लेना कि कितने सेकंड की दूरी है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैंने यहां ले लिया फाइव, तो 346 को मल्टीप्लाई कर देना फाइव से, हमारा डिस्टेंस कैलकुलेट हो जाएगा। समझ में आया? I think कि आपको ये एक्टिविटी भी समझ में आ गई होगी। सो, यहां पर आपको करने के लिए दिया है इन्होंने कुछ क्वेश्चंस। अब भाई इन क्वेश्चंस को आप आसानी से कर लोगे जब मैं कराऊंगा तो। मैं इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। फिजिक्स के हर चैप्टर के बाद ना न्यूमेरिकल्स को कराने के लिए मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा जिसमें चैप्टर के सभी न्यूमेरिकल्स को मैं एक एक करके सॉल्व करवाऊंगा। तब तक आप एग्जाम्पल नंबर 8.2 और एग्जाम्पल नंबर 8.3 को करने की कोशिश करिए। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो इस चैप्टर को फिनिश होते ही हम न्यूमेरिकल की एक अलग सी वीडियो बनाएंगे, उसमें आपको एक एक करके सारे न्यूमेरिकल सॉल्व करके दिखाएंगे। वैसे ये न्यूमेरिकल्स काफी इजी है यार। देखो इसमें क्या निकालना है, इसमें कह रहा है कि एक कार का ओडोमीटर है, ओडोमीटर मतलब जहां पर स्पीड बताया जाता है। तो एक कार है, उसका जो ओडोमीटर है वो ये बता रहा है, फॉर एग्जाम्पल कोई कार है, ठीक है, कोई कार है, उसका जो ओडोमीटर है वो ये बता रहा है कि जब गाड़ी चली तब वो गाड़ी 2000 किलोमीटर ऑलरेडी चल चुकी थी। जब वो गाड़ी चलना स्टार्ट करी है तब वो 2000 किलोमीटर ऑलरेडी चल चुकी थी। और उसके बाद जब ये गाड़ी आखिरी में कहीं जाकर खड़ी हो जाती है, ठीक है, कहीं चलकर जाकर खड़ी हो जाती है, तो इस गाड़ी ने टोटल मान लो 2400 किलोमीटर टोटल डिस्टेंस कवर कर लिया। 2000 किलोमीटर से स्टार्टिंग था और जब इसने गाड़ी खड़ी करी तब इसने देखा कि हम 2400 किलोमीटर चल चुके हैं। तो आपको क्या कैलकुलेट करना है? Average speed. एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? Distance upon time. Distance कितना है? 2400 किलोमीटर से 2000 किलोमीटर माइनस कर दो। गाड़ी तो केवल 400 किलोमीटर चली ना, गाड़ी तो केवल 400 किलोमीटर चली, क्योंकि 2000 किलोमीटर तो वो पहले ही चल चुकी थी। फिर आखिर में वो 2400 किलोमीटर तक पहुंच गई, मतलब 2000 किलोमीटर से चली, फाइनल 2400 किलोमीटर तक पहुंच गई, मतलब टोटल डिस्टेंस इसने 400 किलोमीटर कवर किया। तो टोटल डिस्टेंस 400 किलोमीटर कितने टाइम में ट्रैवल किया, यहां पर लिखा गया है 8 घंटे में। 400 किलोमीटर को 8 घंटे से डिवाइड कर दो, 50 पर किलोमीटर आवर की हमारी एवरेज स्पीड निकल गई। तो केवल फॉर्मूला रखो और आंसर को निकालते जाओ। ऐसे ही एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला रखकर ये वाले क्वेश्चंस को कर लेना। So this is all about our part 1 of chapter number 8 motion. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, कुछ ना कुछ आपने इस वीडियो से जरूर सीखा होगा। Part-2 के लिए थोड़ा सा इंतजार करना है, बस 1 या 2 दिन का। Part-2 हम जल्द अपलोड करेंगे इस चैप्टर की। तब तक बने रहिए हमारे चैनल के साथ। मिलते हैं एक और धमाकेदार, एक और फैंटास्टिक वीडियो के साथ। तब तक जाओ पढ़ो लिखो, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, अपने माता पिता अपने घर वालों का ख्याल रखो। जय हिंद।
हाय गाइस, आज मैं आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिस एप्लीकेशन पर आप अपने आईआईटी जेईई तक के डाउट्स चुटकियों में पूछ सकते हो। आपको इस एप्लीकेशन की डाउनलोड लिंक मेरे इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। लिंक पर क्लिक करो और इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लो। जैसे इंस्टॉल करोगे ना, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपसे आपका कॉन्टैक्ट नंबर पूछा जाएगा। कॉन्टैक्ट नंबर एंटर करो, कंटिन्यू कर दो। आपने जो भी मोबाइल नंबर डाला है उस नंबर पर एक ओटीपी जाएगी। ओटीपी एंटर करने के बाद आप इस एप्लीकेशन पर लॉग इन हो जाते हो। अब जैसे ही आपके सामने ये एप्लीकेशन ओपन होता है, आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप अपने डाउट की फोटो ले लो या आप अपने डाउट को यहां पर टाइप करके भी पूछ सकते हो। जैसे
जैसे मैंने पूछ लिया what is cell, what is cell, अब मैंने नेक्स्ट कर दिया। अब ये कौन से टॉपिक का है, तो ये बायोलॉजी का है। बायोलॉजी में से कौन से टॉपिक का है, सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन का है। गेट कनेक्टेड टू इंस्ट्रक्टर, जैसे ही आप गेट कनेक्टेड टू इंस्ट्रक्टर पर क्लिक करते हो।
कॉल से कनेक्ट कर देता है आपको किसी टीचर के साथ, किसी ट्यूटर के साथ, और आप इस टीचर के साथ 30 मिनट्स तक फ्री ऑफ कॉस्ट डाउट पूछ सकते हो। उसके बाद आपको क्रेडिट चाहिए जो आपको खरीदना पड़ेगा। तो ये ऑटोमेटिकली 66 सेकंड, 65 सेकंड बाद एक कॉल जाएगी। इस कॉल से क्या होता है कि इस कॉल से आप अपने डाउट को किसी ट्यूटर से पूछ सकते हो। So this is how it works. एक और आपके पास ऑप्शन यहां पर मिल जाता है कि आप बहुत सारे क्वेश्चंस को भी यहीं से प्रैक्टिस कर सकते हो। सो एप्लीकेशन कैसा लगा, आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हो। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक प्रोवाइड कर दे रहा हूं।